मराम जिरी रेलवे स्टेशन पर इटार्सी से नागपूर की ओर जा रही माल गाड़ी का एक डिबबा पटरी से उतर गया इससे डाउन ट्रेक पर यातायाद प्रभावित हुआ है घटना की जानकारी मिलते ही आमला इस्टेशन से ब्रेक डाउन वेन मौके पर पहुँची पटरी से उतरे वेगन को वापस पटरी पर लाने का प्रयास किया जा रहा है हादसे में किसी तरह की जनहानी नहीं हुई है इस दुरगटना के बाद प्रभावित वेगन के पास की अन्य वेगन को दूसरे ट्रेक पर ले जाया गया जहां इसे सुधारने का काम चल रहा है सुधार कारे चल रहा है मध्य रेल के नागपूर मंडल के जन संपर्ग अधिकारी राम बरन पॉल के मुताबिक दुरगटना में लाइन पर हुई है लेकिन इससे फिलहाल कोई आत्री गाड़ी प्रभावित नहीं हुई है हाथसे की वज़े से डाउन ट्रेक पर आने वाली करनाटक संपर्ग क्रांती एक्स्प्रेस 12649 के देरी से चलने की संभावना है उन्होंने बताया की ट्रेक को जल्दी क्लियर कर लिया जाएगा हाथसे के रेलवे स्टेशन पर ही होने के चलते और वैगन प्रभावित नहीं हुए इसकी वज़े इस रेंग की धीमी रफतार बताई जा रही है इस दुरघटना के बाद प्रभावित वैगन के पास की अन्हे वैगन को दूसरे ट्रेक पर ले जाया गया जहां इसे सुधारने का काम चल रहा है ब्यूरे रिपोर्ट विरा 24 न्यूज